नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I am sure कि आप लोग जो है बहुत ही अच्छे होंगे। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में जो है मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं एक case study zomato की। zomato जो है किस तरह से अर्न करता है, किस तरह से उसने अपना बिजनेस ग्रोथ किया, और अगर आप भी zomato जैसा जो है स्टार्टअप करना चाहते हैं तो आपको कहां से शुरुआत करनी चाहिए, तो ये सारी डिटेल जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। ये थ्योरेटिकल नहीं, मैं आपको प्रैक्टिकल zomato की वेबसाइट पे जाकर वहां पे दिखाऊंगा कि उनके क्या-क्या बिजनेस मॉडल्स हैं और किस तरह से वो लोग जो है वहां से कमा रहे हैं, अर्निंग कर रहे हैं, और कहां से शुरुआत करी थी zomato ने, और आज जो है अगर आप भी zomato के जैसा जो है अगर प्लेटफॉर्म रेडी करना चाहते हैं तो किस तरह से आपको स्टार्ट करना है। तो इस वीडियो को दोस्तों जानने के लिए एंड तक जरूर देखिएगा। मैं हूं मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना channel Manjeet digital expert.
So हम आ गए zomato की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। तो यहाँ पर जो है इसकी वेबसाइट में हम स्क्रॉल डाउन करते हैं। वैसे तो सभी को मालूम है कि ये क्या-क्या करते हैं, जनरली लोगों को जो है ज़्यादा नहीं पता है, लेकिन जितना भी पता है I am sure उतना तो आइडिया होगा कि zomato से आप ऑर्डर करके जो है किसी भी नियर बाय रेस्टोरेंट से जो है खाना अपने घर पे मंगवा सकते हैं या ऑफिस में मंगवा सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम that, ये अभी आपको मैं बताता हूँ यहाँ पे जो इनका मेन अर्निंग सोर्स जो है वो कितने तरीके के हैं। तो बहुत सारे लोगों का ये आ, मानना है कि ये जो इतना ज़्यादा डिस्काउंट देता है, इतने ज़्यादा जो है ये ऑफर करता है 50%, 40%, 60%, तो ऐसे में जो है जैसे यहाँ पे लिखा भी हुआ है ये 40%, तो यहाँ पे ऐसे में ये zomato कमाता कैसे है, क्योंकि यहाँ पे तो नुकसान हो रहा है, क्योंकि एंड जिस भी रेस्टोरेंट से ये ऑर्डर पिकअप करते हैं वहाँ पर तो फुल पेमेंट होता है, हर रेस्टोरेंट वाला इनको ऑफर नहीं देता है। तो ऐसे में जो है zomato कमा कैसे रहा है और वो इन्वेस्टर्स जो हैं वो क्यों अपना पैसा जो है इसके अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो चलो ये आज मैं आपको इसके पूरी अर्निंग सोर्सेज के बारे में बताने वाला हूं और साथ ही मैं यहाँ पे बताऊंगा कि कब ये शुरू, किस तरह से ये शुरू हुआ था और जो है आप भी अगर इस तरह का स्टार्टअप करना चाहते हैं तो कहां से आपको स्टार्ट करना चाहिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे advertise, order, book, trace and hyper pure, इन चीजों के ऊपर जो है हम यहाँ पे काम बात करते हैं। तो सबसे पहले एडवर्टाइजमेंट वाले पे चलते हैं। तो जैसे कि हम सभी जानते हैं कि zomato के पास अभी बहुत बड़ा डेटाबेस हो गया है। तो डेटाबेस बड़ा हो गया तो यहाँ पर जब भी कोई भी, जैसे रेस्टोरेंट इन दिल्ली ले लेते हैं, रेस्टोरेंट इन दिल्ली, तो वहाँ पर जो है बहुत सारे रेस्टोरेंट्स हैं। तो वैसे बहुत सारे रेस्टोरेंट्स में से अगर कोई भी रेस्टोरेंट वाला चाहता है कि वो उसका रेस्टोरेंट जो है टॉप पर आए, तो यहाँ पे zomato क्या करता है, उनसे चार्ज करता है एडवर्टाइज का कि उनकी लिस्टिंग जो है वो टॉप पे आएगी। आप जैसे यहाँ पे देख सकते हो, ये जो है ये इस तरह से कोई सर्च करता है, जैसे गोल्फ कोर्स रोड के ऊपर किसी ने सर्च करा तो यहाँ पे ये जो लिस्ट हुई है, तो ये जो है क्या है, लिस्टिंग है, एडवर्टाइजिंग है, ये पेड एडवर्टाइजिंग है।
तो यहाँ पर ये जो है पेड एडवर्टाइजिंग है और यहाँ पे ये सब पेड एडवर्टाइजिंग है। अगर कोई भी रेस्टोरेंट वाला जो है अगर उसको टॉप पे दिखाना चाहता है तो ताकि उसके पास ज़्यादा से ज़्यादा कन्वर्जन आए, ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्डर आए, तो zomato जो है यहाँ पे उनसे रेस्टोरेंट ओनर से जो है चार्ज करता है और चार्ज करने के बाद जो है उसको एज अ एडवर्टाइज पॉप यहाँ पे प्रॉम्प्ट करके जो है उसको स्टार्टिंग के अंदर दिखाता है। जो फ्री में है वो बाद में आते हैं, लेकिन जो पेड है, जो एडवर्टाइज के लिए पैसा दे रहे हैं, पहले नंबर पे आने के लिए पैसा दे रहे हैं, तो डेफिनेटली वो जो है इसे यहाँ पे सबसे पहले नंबर पे लिस्ट होते हैं। तो ये हो गया पहला सोर्स zomato का अर्निंग का। अब चलते हैं यहाँ पे दूसरा और, और जो कि ऑर्डर जो है zomato ऑर्डर, जो हम सभी जानते हैं कि ये डिलीवर करते हैं और फूड वगैरह। तो यहाँ पर zomato क्या करता है कि जितने भी रेस्टोरेंट्स हैं उनको अपने इस पे लिस्ट करने के लिए, ताकि उनको ज़्यादा ऑर्डर मिल सके, तो उनसे जो है डिस्काउंट लेता है। लेकिन वो डिस्काउंट जो है हम कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि यहाँ पे ये ऑलरेडी जो है जितना और यहाँ पे कमीशन ये लोग लेते हैं रेस्टोरेंट से, उससे कहीं ज़्यादा ये डिस्काउंट दे देता है। तो ये एक सेक्शन है जहाँ से जो है डिलीवरी बॉय को भी यहाँ पे जो है अर्न इनको नहीं पड़ती है सैलरी, और काफ़ी हायर सैलरी देते हैं जो ताकि जो पिकअप हो और परफेक्ट टाइम पे पिकअप हो और परफेक्ट टाइम पे डिलीवरी भी हो जाए। इसीलिए जितने भी इनके डिलीवरी बॉयज़ हैं या गर्ल्स हैं उनको जो है बहुत ज़्यादा इंडस्ट्री में हायर सैलरी पे करते हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं उसमें इंटरेस्टेड रहें डिलीवर करने के लिए। तो ये जो है एक सेक्शन ऐसा है जहाँ पे आप यूँ मान सकते हो कि zomato कमा नहीं रहा है, ये सिर्फ एक मोनोपोली जो है क्रिएट कर रहा है, या फिर यूँ कह सकते हो कि ये अपने ब्रांड को प्रमोट करने के चक्कर में बहुत सारे तरीके होते हैं। तो ये भी एक जो है फंडा है उसका। तो यहाँ ये सेक्शन मान सकते हैं कि इससे अर्निंग नहीं कर रहा है। तो तीसरा यहाँ पे सोर्स क्या है इसका, zomato बुक। अब zomato बुक क्या है, जनरली लोगों को नहीं पता zomato बुक क्या है, कि बहुत सारे रेस्टोरेंट ओनर्स होते हैं जो स्टैंड अलोन रेस्टोरेंट्स होते हैं, बड़े जो फाइव स्टार होटल्स के रेस्टोरेंट होते हैं, फोर स्टार के होते हैं, तो उनके पास अपना रेस्टोरेंट को मैनेज करने का एक खुद का जो है सीएमएस सॉफ्टवेयर होता है जो कि पूरे उसको मैनेज करता है, जहाँ पे ऑर्डर जितने भी बुकिंग वगैरह आती हैं टेबल्स की वो मैं वहाँ पे हैंडल करते हैं, वो सॉफ्टवेयर के अंदर कर लेते हैं। लेकिन बहुत सारे स्टैंड अलोन सॉफ्ट रेस्टोरेंट्स हैं जिनके पास ये फैसिलिटी नहीं है, और क्योंकि सॉफ्टवेयर महंगे आते हैं तो यहाँ पर ये zomato बुक क्या करता है, ये एक बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट के ज़रिए जो है यहाँ पे अपने जितने भी रेस्टोरेंट्स वाले हैं उनको ये दे देता है ताकि उनको जो है डायरेक्टली zomato से बुकिंग मिल सके। और मैक्सिमम जो फाइव स्टार फोर स्टार हैं वो अपनी एप्लीकेशन होने के बावजूद zomato की ये बुक जो है, zomato बुक जो है, इसका इस्तेमाल करते हैं ताकि उनको ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक जो है वो उनको मिल सके वहाँ पर। तो यहाँ से भी जो है ये इस एप्लीकेशन को यूज़ करने, इस फीचर को इस्तेमाल करने के लिए रेस्टोरेंट को जो है पैसा चार्ज करता है रेस्टोरेंट ओनर से। तो ये भी एक बहुत अच्छा इनकम का जरिया है zomato का। अब बढ़ते हैं अगला, अगला है यहाँ पे ट्रेस, zomato ट्रेस। ये बेसिकली दोनों तरफ से चलता है। जो लोग ऑर्डर देते हैं एज अ क्लाइंट, वो लोग भी अपने ट्रेस कर सकते हैं कि उनका ऑर्डर कहाँ पर है। बट यहाँ पे रेस्टोरेंट्स के लिए भी जो है ये चीज़ है, अगर कोई रेस्टोरेंट जो चाहता है कि उसकी सर्विस परफेक्ट हो तो वो भी इस zomato ट्रेस के जरिए जो है चेक कर सकता है कि उनका ऑर्डर जो है वो टाइम पे डिलीवर हो रहा है कि नहीं। तो ये भी एक फीचर है जिसका इस्तेमाल करते हैं और ये पेड है, फ्री का नहीं है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे ये एक नया सेक्शन जो है zomato ने चालू किया है, हाइपर प्योर। बेसिकली जो है बहुत सारे रेस्टोरेंट्स के पास में अपनी अपनी जो है परचेस टीम होती है जो कि मार्केट के अंदर से सामान खरीद के लेके आती है और खाना बना के जो है आपको पहुंचाती और वो बना बना के आप लोगों को देते हैं एज अ रेस्टोरेंट में। बट यहाँ पर क्या है, zomato ने भी खुद का एक यहाँ पे स्टार्ट कर दिया जिसके अंदर जो है जितने भी रेस्टोरेंट्स वाले हैं वो वेजिटेबल फ्रूट का चाहते हैं, ग्रॉसरी चाहते हैं, पोल्ट्री चाहते हैं, सी फूड चाहते हैं, मीट चाहते हैं, ड्राई बेवरेज, किचन एसेंशियल्स वगैरह या पैकेजिंग मटेरियल, जितनी भी चीज़ें जो रेस्टोरेंट्स के अंदर जो है लगती हैं, रिक्वायर्ड हैं, वो सारी चीज़ें जो हैं अब zomato भी रेस्टोरेंट्स को सप्लाई करना स्टार्ट कर दिया है। तो ये भी जो है यहाँ से भी zomato जो है काफ़ी अच्छा अर्निंग कर रहा है, ये भी एक इसका बिजनेस सोर्स है। अब बढ़ते हैं अगले बिजनेस सोर्स की तरफ। तो अगला बिजनेस सोर्स है यहाँ पे इसकी मेंबरशिप। तो यहाँ पे एक मेंबरशिप क्या है, अब देखो मेंबरशिप क्या है, यहाँ पे ऊपर चलते हैं। तो आप जब zomato की वेबसाइट पे लॉगिन करते हैं, zomato की वेबसाइट पे जाते हैं, लॉगिन करने की जरूरत नहीं है। आप ऊपर ही ऊपर देखोगे यहाँ पे जो है एक एक्सक्लूसिव मेंबर क्लब जो है ये बनाया गया है। तो यहाँ पर अगर मैं ये zomato गोल्ड के ऊपर क्लिक करता हूँ, जो कि एक इनका मेंबरशिप जो कॉन्सेप्ट है, तो यहाँ पर जो आप देख सकते हैं यहाँ पे सेलेक्ट योर मेंबरशिप, तो यहाँ पे जो है ये मेंबरशिप का भी जो है यहाँ पे चार्ज कर रहे हैं। तो ये भी इनका एक काफ़ी अच्छा इनकम सोर्स है। तो छः महीने का लेते हैं तो बारह सौ रुपया पर एक पर्सन का फॉर यहाँ पे छः महीने के लिए इस्तेमाल करने के लिए। वहीं पे बारह महीने के लिए अगर करना तो अट्ठारह सौ रुपया है पर ईयर। तो यहाँ पे जो है आपको काफ़ी, इनको काफ़ी यहाँ से भी अर्निंग हो रही है। इसके अलावा इनका जो है zomato फॉर बिजनेस ऐप, तो ये एक अलग जो मॉडल है इनका जिससे ये लोग कमा रहे हैं। तो यहाँ से भी क्या है कि ये zomato फॉर बिजनेस क्या है, मैं बिजनेस ऐप क्या है कि हर रेस्टोरेंट को जो है यहाँ पे एक ऐप, अगर कोई स्टैंडअलोन ऐप बनाता है तो वहाँ पर लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा लाने के लिए जो उनको खुद एडवर्टाइज करना पड़ता है। लेकिन zomato बोलता है कि अगर आप हमारे साथ अपनी बिजनेस ऐप बनाते हो तो आप बहुत सारी चीज़ें मैनेज कर सकते हो और आपको जो है उस ऐप को बनाने के बाद उसके ऊपर ट्रैफिक भी आएगा क्योंकि आप डायरेक्टली कनेक्टेड हो zomato के प्लेटफॉर्म से। तो वहाँ पे कोई भी रेस्टोरेंट्स वाला अगर मैनेज करना चाहता है अपने, तो बहुत बहुत सारी चीज़ें जो है यहाँ पे कर सकता है। तो यहाँ पे जो है ये zomato फॉर business ऐप है, तो यहाँ पे आप आंसर जितने भी रिव्यूज आते हैं उनके आंसर कर सकते हो, ऑनलाइन प्रेजेंस जो है आप मेंटेन कर सकते हो, एनालिटिकल मैनेज कर सकते हो, यहाँ पे जो है प्रोमोज एंड डील्स आप यहाँ पे चला सकते हो, यहाँ पे स्पेशल मेन्यू आप डिज़ाइन कर सकते हो, अगर कोई आप इवेंट होस्ट कर रहे हो एज अ रेस्टोरेंट तो आप वो सारी चीज़ें कर सकते हो। तो ये एक एक्सक्लूसिव जो है फीचर देता है और यहाँ पे बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट के अंदर बहुत ही बेहतरीन ऑप्शंस जो है zomato रेस्टोरेंट्स ओनर्स को प्रोवाइड कर रहा है। तो इसके ज़रिए भी जो है इस ऐप को इस्तेमाल करने का भी यहाँ पे जो है zomato चार्ज करता है। तो इससे जो है काफ़ी ज़्यादा रेस्टोरेंट्स ओनर को भी बेनिफिट हो रहा है, डेफिनेटली अदर एंड जो है zomato को भी इस चीज़ का बेनिफिट हो रहा है और होना भी चाहिए क्योंकि उसने इतनी मेहनत करी है। तो मेहनत करके अगर इतने सारे प्लेटफॉर्म्स डेवलप करे हैं तो यहाँ पे डेफिनेटली यार इस चीज़ का बेनिफिट तो उनको भी मिलना चाहिए। तो आज मैंने आपको बताया कि यहाँ पे कितने आपके zomato के इनकम सोर्स हैं। तो पहला एडवर्टाइज है, दूसरा ऑर्डर जिसमें जो हम मानते हैं कि वो नुकसान में जा रहा है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट देता है, तो हम इसको अभी वेव ऑफ कर देते हैं जहां से ये अर्निंग कर रहा है। तो वहां पे अगर बात करते हैं एडवर्टाइज है, यहाँ पे zomato बुक है, उसके बाद यहाँ पे zomato ट्रेस है, फिर हाइपर प्योर है, फिर उसके बाद यहाँ पे zomato फॉर business ऐप है और यहाँ पे मेंबरशिप। तो एक दो तीन चार पाँच और छः तरीके हैं इसमें, छः जरिए हैं इसके जहां से zomato जो है काफ़ी ज़्यादा अर्निंग कर रहा है। और इसी के देखते हुए ही जो है इतने जो इन्वेस्टर हैं बड़े-बड़े वो इसके अंदर इन्वेस्ट इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जो है रेगुलर इनके पास जो इनकम है वो day by day day by day increase होती जा रही है। तो zomato नुकसान में नहीं जा रहा है, डेफिनेटली फायदे में ही जा रहा है। और अब बात करते हैं यहाँ पे zomato ने स्टार्ट कैसे किया था। तो zomato की स्टार्ट करने की बात करें तो zomato ने सबसे पहले जब स्टार्टअप किया था अपना, तो उस वक्त जो है यहाँ पे इन्होंने कोई भी रेस्टोरेंट्स को चार्ज नहीं, इतने सारे ऑप्शंस नहीं थे अवेलेबल। उस वक्त यहाँ पे जो है इनके पास सिर्फ और सिर्फ रेस्टोरेंट्स को अपने वेब पोर्टल के ऊपर में उसको रजिस्टर कर रहे थे। इनकी जो टीम थी, मार्केटिंग टीम थी, वो जा जाकर हर रेस्टोरेंट से टाई अप कर रही थी और उनके रेस्टोरेंट्स को अपने इस प्लेटफॉर्म के ऊपर जो है लिस्ट करने के लिए फ्री के अंदर जो है पूरा उनको लिस्ट करा रही थी। तो वहां से इन्होंने स्टार्ट करा, बहुत मेहनत करी इनकी टीम ने, मैंने देखा इनके टीम से मिला हुआ हूं और उस दौरान मिला हूं जिस वक्त जो है ये हर सिटी के अंदर जो है एक एक सेल्स एग्जीक्यूटिव था जो हर रेस्टोरेंट्स को जाके टाइप कर रहा था और पूरे उस रेस्टोरेंट के जितनी भी डिटेल्स हैं वो सारी टेबल्स डिटेल, मेन्यू डिटेल, बहुत सारी चीज़ें हैं जो वो अपने इस प्लेटफॉर्म के ऊपर अपडेट कर रहे थे। तो उस दौरान जो है यहाँ पे इन्होंने स्टार्ट करा था और वहां से स्टार्ट होने के बाद जैसे जैसे हम सभी जानते हैं कि जब किसी के पास बहुत बड़ा डेटाबेस आ जाता है तो डेफिनेटली उसके बाद जो है उनके पास ट्रैफिक भी होगा और वहां पे जो है काफ़ी ज़्यादा जो है वहां पे एडवर्टाइज़र भी आएंगे क्योंकि उनके पास बहुत सारा डेटाबेस है, बहुत सारे क्लाइंट्स हैं, बहुत सारे रिव्यूज़ हो रहे हैं। तो इसी तरह से यहाँ से इन्होंने स्टार्ट करा था। अगर आप भी zomato जैसी कोई भी स्टार्टअप करना चाहते हो तो एक आपको वेबसाइट चाहिए है, एक मोबाइल की एप्लीकेशन चाहिए है और आपको जो है रेस्टोरेंट्स को जा जाकर टाइप करना। बट आज की डेट में आपके लिए चैलेंज ये हो जाएगा क्योंकि ऑलरेडी zomato और swiggy जैसे बड़े ब्रांड जो हैं वो ऑलरेडी हर रेस्टोरेंट को टाइप कर चुके हैं, तो आपको थोड़ा सा चैलेंजिंग होगा उस चीज़ के ऊपर अपडेट करवाना। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको सक्सेस नहीं मिलेगी, डेफिनेटली आपको भी सक्सेस मिलेगी। तो आपको भी आउट ऑफ द बॉक्स थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि आप किस तरह से जो है इनसे डिफरेंट होकर अपने ब्रांड को लेके चल सकते हैं। तो ये है पूरा case study जो कि zomato की अर्निंग के ऊपर बेस्ड था। I am sure video आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, और अगर आपका कोई भी सवाल है और अगर आप चाहते हो कि किसी और भी ब्रांड के ऊपर जो case study मैं आपके सामने लेकर आऊं, बिकॉज ये सारी चीज़ें भी एनालाइज करना ये भी एक डिजिटल मार्केटिंग का ही पार्ट है, तो ये सारी चीज़ें भी जो है आपको समझ में आनी चाहिए, किस तरह से आपको case study करनी है, किस तरह से एनालाइज करना है। तो I am sure video अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, और अगर आपका कोई भी सवाल है तो do let me know in the comment section. आज के इस वीडियो के लिए इतना ही। अगला वीडियो आने तक सेफ रहें, अलर्ट रहें and be always good to others.